नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग BTSC ANM Counselling को लेकर जो अपडेट आए थे उसके रिगार्डिंग सूचना आने वाले थे, तो उसको लेकर हम लोग अपडेट जानने वाले हैं कि आपकी जो काउंसलिंग को लेकर जैसे कि पेपर में दिया गया था कि आपकी जो काउंसलिंग की प्रक्रिया है वो नेक्स्ट मंथ से होने जा रही है। नेक्स्ट मंथ कहे तो एक सप्ताह बाद, जैसे कि अब मई तो समाप्त होने ही वाले हैं, तो उसको लेकर पेपर में दिया गया था। उसके बाद बीटीएससी की तरफ से जैसे जानकारियाँ मिल रही थी कि ऑफिशियली नोटिस भी जारी किया गया किया जाएगा, तो उसी को लेकर हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। साथ ही आपका डॉक्यूमेंट्स जो आपको लगने वाले हैं उन डॉक्यूमेंट्स का लिस्ट भी आपको तैयार करके रखने हैं, क्योंकि आपकी जो काउंसलिंग की जो लिस्ट आएंगे तो उसके बाद जो फर्स्ट जो जिनका काउंसलिंग में बुलाया जाएगा उनको ज़्यादा समय नहीं मिलेगा। तो आपको डॉक्यूमेंट्स पहले से सारे अरेंज करके रखने हैं और उसके रिगार्डिंग हम सारा लिस्ट भी आपको बताएंगे कि किस तरीके से आपका अपना डॉक्यूमेंट्स रखना है और किस डेट के आपके रहने चाहिए। यदि हम जाति की बात करें तो वह कब का होना चाहिए, एनसीएल आपका कब से होना चाहिए। उसके बाद यदि हम बात करें शैक्षणिक योग्यता का, तो शैक्षणिक योग्यता सर्टिफिकेट आपका किस डेट तक का होना चाहिए। इन सारे चीज़ों को हम लोग जानेंगे। साथ ही हम लोग नोटिस के तरफ भी जानते हैं कि क्या बीटीएससी अपडेट करे, क्या कुछ अपडेट किया है आप लोगों को लेकर, तो सारा कुछ हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। तो इस वीडियो के अंत तक ज़रूर देखिएगा और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इससे आपको BTSC ANM Bihar स्वास्थ्य विभाग की रिगार्डिंग सारा अपडेट आपको मिलते रहते हैं। तो हम लोग बीटीएससी के ऑफिशियली वेबसाइट से अपडेट्स जानते हैं कि क्या कुछ है। कि पेपर में जो दिया गया था, जो आप लोगों के काउंसलिंग को लेकर अपडेट जो आए थे, तो उन वो परसों ही आए थे। जैसे कि बहुत सारे पेपर में दिया गया था, प्रभात खबर का हमने आपको न्यूज़ भी बताए थे। उसके बाद हम लोग आज तक इंतज़ार कर रहे थे कि ये बीटीएससी के ऑफिशियली वेबसाइट पर भी उसके रिगार्डिंग कुछ अपडेट आएंगे, लेकिन फ़िलहाल यदि हम लेटेस्ट नोटिस बीटीएससी का देखें जो कि ऑफिशियली वेबसाइट है, तो इस पर अभी जो लेटेस्ट नोटिस है वो जो इंस्ट्रक्टर है आईटीआई के उनके रिगार्डिंग है और एएनएम के रिगार्डिंग अभी नहीं आए हैं फ़िलहाल। तो जैसे कि बीटीएससी की तरफ से ऑफिशियली नोटिस भी आएंगे जो कि आप लोगों के काउंसलिंग को लेकर कि आपकी काउंसलिंग की लिस्ट कब तक आ रहे हैं। तो उसके बाद यदि हम बात करें तो जैसे कि अभी ऑब्जेक्शन लिंक चल रहे हैं, जो कि कैंडिडेट जो वो इनका फार्मासिस्ट का है उनके रिगार्डिंग जो आप सबकी आप सबको हमने अपडेट बताए थे कि इन पे केस फाइल हुए थे, इसके रिगार्डिंग इसका फिर से इनका डेट भी बढ़ाया गया था। तो डॉक्यूमेंट्स के रिगार्डिंग में हम लोग जान लेते हैं कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको कब से किस समय सीमा का रहना चाहिए और कौन कौन डॉक्यूमेंट्स आपको तैयार करके रखने हैं, तो ये भी अपडेट हम लोग इस वीडियो में जान लेते हैं। तो टेंथ का तो आपका कंपलसरी है, मार्कशीट और सर्टिफिकेट भी आपको देने होंगे, लेकिन आप लोगों के पास एएनएम का सर्टिफिकेट भी रहना चाहिए। काउंसलिंग में आपको एएनएम का सर्टिफिकेट भी लेकर जाने हैं, क्योंकि आपकी जो काउंसलिंग में बुलाएगा उसके बाद जो मेरिट तैयार होंगे तो एएनएम के सर्टिफिकेट का ही आधार होगा, क्योंकि एएनएम के मार्क्स पे ही आपकी काउंसलिंग की प्रक्रिया होने जा रही है।
और आप सबको पता है कि यह मार्क आधार पर ही सारा कुछ हो, बहाली का प्रोसेस होने जा रहा है। इसमें एग्ज़ाम हुआ नहीं था तो एएनएम के मार्क और जो आपके चाहे कि संविदा का मार्क हो, चाहे हायर एजुकेशन का मार्क हो, लेकिन वो कुछ ही स्टूडेंटों के पास होंगे। ऐसे नहीं है कि सबके पास उनका मार्क होंगे, तो लेकिन सबके पास एएनएम का मार्क्स ज़रूर है। यदि एनसीएल और कास्ट सर्टिफिकेट की बात करें तो जैसे कि एज पर यदि हम विज्ञापन की बात करें तो उसमें सितंबर दिया गया था, सितंबर के पहले का होना चाहिए। सितंबर के बाद जो पंद्रह सितंबर का है उसके बाद आपकी जो अप्लाई किए थे उस टाइम का आपका एनसीएल और कास्ट सर्टिफिकेट आपका होना चाहिए। और यदि हम शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो शैक्षणिक योग्यता आपका सितंबर से पहले का होना चाहिए। सितंबर से पहले का शैक्षणिक योग्यता का प्रमाण पत्र आपके पास रहना चाहिए और ये लेकर आपको काउंसलिंग बुलाए जाएंगे तो वहाँ पर आने होंगे। और भी बहुत सारे सर्टिफिकेट आपको लेकर आने होंगे। सारे सर्टिफिकेट का लिस्ट हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। जैसे कि अभी जैसे जूनियर रेजिडेंट की जो काउंसलिंग चल रहे हैं तो उसके रिगार्डिंग भी सारा अपडेट जो काउंसलिंग डॉक्यूमेंट्स लिस्ट का है उसका ऑफिशियली जो नोटिस है वो जारी किया गया है और उसके रिगार्डिंग भी हमने आपको सारा अपडेट बताए थे। आज से ही उनकी काउंसलिंग की प्रक्रिया चल रही है और आज उनकी फर्स्ट काउंसलिंग थे, उनके रिगार्डिंग भी हम आपको अपडेट बताएंगे किस कितने स्टूडेंट कितने कैंडिडेट पहुंचे थे और कैसे क्या हुआ काउंसलिंग में, वो सारा अपडेट हम लोग जानेंगे। तो फिलहाल इसमें इतना ही। Thank you.